भारत में IPL का आगाज होने वाला है लेकिन इससे पहले पाकिस्तान में पाकिस्तान सूपर लीग यानि की PSL चल रहा है जिसमें की बाबर आजम का ट्रोल होने वाला एक वीडियो सोशल मीडिया पर अब जम कर वाइरल हो रहा है क्या है इस वीडियो में दरसल पाकिस्तान की पूर्ब कप्तान और पेशावर जालमी की जब कप्तानी कर रहे हैं PSL में बाबर आजम वो डगाउट में बैठे हुए थे अपनी टीम को चेयर कर रहे थे लेकिन उनके फैंस पीछे से जिंबाबवे जिंबाबवे का नारा लग थोड़ा कुछ ज्यादा ही रन बनाते हुए नजर आते हैं फिर दूसरी बात पाकिस्तान थोड़ पाकिस्तान के बारे में यह कहा भी जाता है और गौतम गंभीर कभी एक बार बहुत पहले एक वीडियो वाइरल हुआ था कि जिंबाबवे के अगेंस रन बनाना और इंग जिंबाबवे जिंबाबवे के नारे लगते हैं और इसके बाद बाबार आजम भड़क जाते हैं गुस्से में आ जाते हैं और बोतल को जो है फेकने का इशारा करते हैं क्या है यह वीडियो सबसे पहले तो आप यह वीडियो देखिए आपको बता दें कि डगाउट में चिला रहे ये लोग विराट कोहली के फैंस बताए जा रहे हैं जिसके बाद बाबाराजम खासे नाराज हुए जब जिम्बावे जिम्बावे करने पर वो गुसे में आगे भड़क गए और उसके बाद उन्होंने बोतल दिखा कर मारने का भी इशारा किया बताया जा रहा है कि इसके बाद बाबाराजम यहीं नहीं रुके और उनको भड़कती भी निगाहों से लगातार देखते रहे लेकिन फैंस का क्या है वो तो चुप नहीं हुए विराट कोहली के फैंस थे तो वैसे भी अगश्च नहीं ही होने थे तो फिर वो लगातार जिम्बाववे जिम्बाववे के नारे लगाते रहे तो देखा आपने कि जो है वो खेला जा रहा था पेशावर जालमी और मुलतान सुल्टांस के बीच में जहां पर बाबर आजम डगाउट में बैटे थे फैंस जुह जिमबाबिय जिमबाबिय चिला रहे थे बाबर बढख जाते हैं और इसके बाद बोतल फंकर मारने का वो इशारा करते हैं और ये वीडियो है मुलतान क्रिकेट स्टेडियम का जिसके बाद ये वीडियो आप सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है लोग बाबाराजम को जबरदस्त ट्रोल कर रहे हैं और वो लगातार अब ये वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल ह क्या कुछ कहना चाहते हैं आप इस वीडियो के बारे में हमें कमेंट सेक्चन में जाकर जरूर रताएं